साल 2020 के अंदर कन्या राशी के जातकों के लिए कौन से चार बेस, कौन से चार महत्वपूर्ण स्तंभ है जिसके उपर कार्य करके अपने सामर्थे को विजय श्री के साथ में परिवर्तित किया जा सकता है, अपने गोल्स को और अच्छे से प्राप्त किया जा सकता है जब शनिदेव की ढईया समाप्त हो रही हो, शनिदेव स्वग रही हो, ब्रहस्पती केतु का द्वजयोग बना हो, राहू तृतिय उप्चे स्थान के बीतर बिराजमान हो, इच्छा शक्ती को जागरत करने वाले हो, तो वहीं पर मंगल जो की इस चतुर ग्रही विवस्ता क के साथ में जोड़ कर दिखाए नहीं गए हैं, वो पराकरम भाव के भीतर बिराजमान रहे वर्ष के शुरुबात के अंदर, तो पहला सूत्र हो जाता है, केतु के साथ में जोड़ा हुआ, केतु उच्चस्त हैं, लालाईत करने वाले होते हैं, जिस भी काम ने आपको लं कोई प्रापर्टी हो, या फिर काम काज का कोई भी नया इस्तर, वहां से लालाईत करने वाले इस्ततियों को, अगर आपने अपनी डेडिकेशन के अंदर बदल दिया, तो वो सफलता की पहली बेस लाइन को प्रिपेर करने वाली रहेगी, आप अपनी फैसिनेशन को जाने उसके उपर काम करें, डेडिकेशन में उसको बदलें और विजय प्राप्त करने वाले आप उस इस्तर के उपर रहेंगे, तो वहीं दूसरा इस्तर है, किसी भी कामकाज की डीपर सेंसिस के अंदर टेकनिकल पूजिशन को जानना, तकनीके विकास, जब भी शनिदेव चम भाव में विराजमान रहते हैं, तो मांसिक स्तर के उपर टकनीक को जानने की परवर्तियां, खोजबीन और अन्वेशन की परवर्तियां बढ़ने लगती है, और साथ में ही एक बहुत मैत्वपूर्ण कारण है, कि ब्रहस्पती पांचवी दृस्टी से अस्ठम भाव क देखने वाले रहेंगे, तो इसी वज़े से आप खोजबीन की परवर्तियों के साथ में चलते हुए, किसी भी विशय के टेकनिकल एस्पेक्ट को जानकर आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं, कामकाज और कामकाज की परवर्तियां ठकान नहीं देने वाली है, इच्छा शक्त इसी बार बार शीन हो सकती है, किन्तु आप स्वयम अगले दिन उटकर खड़े होने वाले रहेंगे, तो इसी वज़े से किसी भी काम को छोड़ियेगा मत, इसी वज़े से किसी भी काम की रवतार को पीछे मत रखियेगा, क्योंकि ब्रहस पती एक कमफर्ट जोन के साथ में आपको चलाय मान करने वाले रहेंगे ही रहेंगे यहां पे, जो चौथा सुत्र मंगल के साथ में निकल कर आता है, पराक्रम भाव के साथ में पूजिशन मंगल की जुड़ी रहेगी, जिनको हमने यहां पर दिखाया नहीं है, किन्तु वर्ष की शुरुवात में, जब थर आग्ये का सपोर्ट एक तरफ है, वो मिलेगा, उस हिसाब से मिलेगा, किन्तु हमें अपने कर्म के साथ में चलते चले जाना है, फर्स डे ही अगर यह एगनीशन मिल गया, तो 366 दिन, यह फरवरी 29 दिन का है, तो यह 366 डेज आप रुकेंगे नहीं, ठकेंगे नहीं, खु पॉलिशन भी खुद के लिए पास कीजिएगा, स्वयम की नजरों में स्वयम को वीवी आईपी बना कर रखिएगा, दूसरों के सामने वेक्ति खुद को वीवी आईपी बनाता है, किन्तु खुद की नजरों के अंदर उसको शीन करता चला जाता है, शनी देव की डईया पूर्ण हो चुकी है, अपने स्वामर्थ थे की ललकार को सुनिये और आप चलते चले जाएए, वहीं पे आपके लिए सक्सेस की पूरिशन बहुत अच्छे से देखी जा रही है, तो वर्ष दो हजार बीस नव चेतनाओं को लेकर आने वाला रहे, वर्ष दो हजार बीस इस गरही रवस्ता के साथ में सामंजस से स्तापित करके पृतिये कुषण आपके लिए नए लक्ष संधान को करने वाला रहे, ऐसी ही वो सर्वोच सत्ता से कामना है, बारम बार आभार और दो हजार बीस की अनंत कोटी शुप कामना है